हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज हम इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं कैसे हम Zerodha से IPO में अप्लाई कर सकते हैं। तो जैसे ही आप Zerodha ऐप लॉगिन कर लेते हैं तो आपके सामने ये डिस्प्ले शो होती है। तो दोस्तों, मैं बता दूं, IPO लाने के लिए सबसे पहले यदि कोई भी कंपनी स्टॉक मार्केट के अंदर लिस्टेड होती है तो उसको सबसे पहले IPO जारी करना पड़ता है। तो यहाँ पे आपको IPO में इन्वेस्टमेंट करने के लिए सबसे पहले यहाँ पे अकाउंट्स के ऊपर क्लिक करना पड़ेगा। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक कर देते हैं तो आपके सामने ये डिस्प्ले शो होती है। तो यहाँ पे आपको कंसोल के बहुत सारे ऑप्शन दिखाई देंगे। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा IPO का, आप इस IPO के ऊपर क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप IPO के ऊपर क्लिक कर देते हैं तो ये IPO kite Zerodha kite की एक वेबसाइट है जो कि आपके सामने ओपन हो जाएगी। यहाँ पे आने के बाद सबसे पहले आपको यहाँ पे IPO शो होंगे। यहाँ पे आपको 20 IPO शो हो रहे हैं। तो यहाँ पे आपको यहाँ पे सबसे पहले IPO ट्रैक्शन का ये 10 से 12 अक्टूबर के बीच में अपकमिंग है। ये दिखा रहा है कि आपको ये अपकमिंग है, ये IPO अभी लॉन्च नहीं हुआ, ये कुछ ही टाइम के बाद आपके डिस्प्ले के ऊपर शो हो जाएगा। और यहाँ पे एक IPO है 4 से 7 अक्टूबर के बीच में, जो से आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ से आपको शो हो रहा है कि आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। इसी तरह से आप बहुत सारे यहाँ पे वैसेट का है, यहाँ पे इस तरह से बहुत सारे IPO हैं जो कि अभी फोर क्लोज क्लोज हो गए हैं। तो यहाँ से आप इनको देख सकते हैं। जैसे ये स्वास्तिक का IPO है, ये अभी क्लोज हो गया। यहाँ से आप चेक कर सकते हैं। इस तरह से आज ये पेस का IPO है जो कि 29 सितंबर को ओपन हुआ था और 10 अक्टूबर को ये क्लोज होगा। इस तरह से यहाँ से आप आने के बाद इसके ऊपर क्लिक करके यहाँ से आप अप्लाई भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे आने के बाद जैसे ईमेल में यहाँ पे सबसे पहले इस IPO के ऊपर क्लिक कर देता हूँ। इसके बारे में जान लेते हैं कि कैसा IPO। सबसे पहले यहाँ के आने के बाद आप इस अप्लाई के ऊपर क्लिक कर देंगे। यहाँ पे आने के बाद सबसे पहले आप इंडिविजुअल इन्वेस्टर के ऊपर क्लिक कर देंगे। जैसे ही मैं इंडिविजुअल इन्वेस्टर के ऊपर क्लिक कर देता हूँ तो मेरे सामने ये डिस्प्ले शो होती है। सबसे पहले आप इसके बारे में जानेंगे कि ईमेल का फुल फॉर्म क्या है, इलेक्ट्रॉनिक स्मार्ट इंडिया लिमिटेड। यहाँ पे इन्वेस्टर टाइप है इंडिविजुअल इन्वेस्टर। यदि आप किसी कंपनी के थ्रू Zerodha में इन्वेस्ट कर रहे हैं तो आप कोई भी और सेलेक्ट कर सकते हैं, लेकिन मोस्टली केसेस में आपको इंडिविजुअल इन्वेस्टर ही सिलेक्ट करना पड़ेगा। यहाँ पे आने के बाद आपको इशू डेट, यहाँ पे 4 अक्टूबर को ये लॉन्च हुआ था, सात सात अक्टूबर की है इसकी लास्ट डेट है। यहाँ से आप इस कंपनी का साइज भी देख सकते हैं, नंबर ऑफ शेयर कितने हैं, यहाँ से आप नंबर ऑफ शेयर भी यहाँ से कैलकुलेट कर सकते हैं। इशू प्राइस साइज ये कितने के ऊपर IPO लॉन्च होगा, जैसे यहाँ पे 56 से 59 के ऊपर इसकी एक शेयर का वैल्यू लगेगी। और यहाँ पे लोट साइज कितना है, दो सौ चौवन शेयर का एक लोट है, यानी दो सौ चौवन शेयर बाय करने पड़ेंगे आपको, तब जाके एक लोट मिलेगा। इसके बाद आता है इसके अंदर डिस्काउंट, डिस्काउंट यहाँ पे ना के बराबर दिखाई दे रहा है। यहाँ से आप रीड हेयरिंग प्रोस्पेक्ट, यहाँ से आप कंपनी के प्रोस्पेक्ट को रीड कर सकते हैं, यहाँ से आप डाउनलोड कर लेंगे। इस तरह से सब्सक्रिप्शन डाटा भी यहाँ से आप डाउनलोड कर लेंगे और उसको यहाँ से रीड कर लेंगे। यहाँ पे आने के बाद आप थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे, यहाँ पे आपको अपनी U P I I D यहाँ से एंटर कर देनी है। जैसे आप यहाँ से फ़ोन पे, गूगल पे या फिर कोई बैंक से आप U P I I D यहाँ से एंटर कर देंगे और यहाँ से आप सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे ये फ़ोन पे की मैंने सेलेक्ट कर रखी at the rate Y B L.
आप यहाँ से अपने अकॉर्डिंग जिस भी बैंक की आप सेलेक्ट करना चाहें, यदि पेटीएम की है तो यहाँ से पेटीएम भी सिलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पे इतना छोड़ देता हूँ, यहाँ पे आने के बाद यहाँ से आप बिट सेलेक्ट करेंगे। जैसे ये दो सौ चौवन क्वांटिटी यहाँ से आपको सिलेक्ट करनी पड़ेगी और यहाँ पे आपको एक कट ऑफ का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। कट ऑफ का कट ऑफ का ऑप्शन का ये मतलब ये होता है कि यदि आप दो सौ चौवन रुपये का शेयर है और आप इसको दो सौ चौवन के ऊपर ही खरीदना चाहते हैं, यदि जो भी मार्केट ओपन होगी उसके ऊपर ही यदि आप खरीदना चाहते हैं तो आप यहाँ से कट ऑफ डाल देंगे। यदि मैं इस कट ऑफ को हटा देता हूँ तो यहाँ से आप प्राइस भी डाल सकते हैं। जैसे दो सौ चौवन शेयर हैं तो यहाँ से आप दो सौ चौवन का मल्टीप्लाई टू करके एक लोट दो सौ चौवन का तो आपको कम से कम दो सौ चौवन शेयर बाई करने पड़ेंगे। और यहाँ से आप प्राइस भी डाल सकते हैं, जैसे मैं यहाँ पे डाल सकता हूँ फिफ्टी सेवन डाल देता हूँ। लेकिन क्या होता है कि यदि आप मार्केट IPO लॉन्च होता है और ये फिफ्टी एट के अकॉर्डिंग मतलब ओपन होता तो ये आपको नहीं मिलेगा। इस तरह यहाँ से आप यदि कट ऑफ डाल देते हैं, जिसके जितने भी IPO ओपन होगा उसके ऊपर आपको मिल जाएगा। कट ऑफ का ये फ़ायदा होता है। यहाँ पे आने के बाद जैसे आपने कट ऑफ डाल दिया, यहाँ से आप यहाँ से टिक मार्क कर देंगे और यहाँ से आने के बाद आप सबमिट कर देंगे। जैसे मैं यहाँ से सबमिट कर देता हूँ तो ये मेरा एप्लीकेशन इन प्रोग्रेस मतलब ये मेरी प्रोग्रेस हो गई है। जैसे मैं यहाँ से अप्लाई कर दिया है तो यहाँ से अप्लाई करने के बाद जैसे मैं फ़ोन पे के ऊपर जाऊँगा तो वहाँ से मेरा ये मतलब वहाँ से सबमिट करने के बाद ये मेरे इसके अंदर पैसा आ जाएगा। जैसे मैंडेट कर दूंगा मैं, हमें मैंने फ़ोन पे से किया तो मैं फ़ोन पे से वहाँ से ट्रांसफ़र कर दूंगा। जैसे मेरे इसके अंदर पैसा चले जाएगा, वो मेरे IPO के अंदर अभी पैसा नहीं गया, वो एक तरफ से बैंक के द्वारा ब्लॉक कर दिया जाता है। यदि वो पैसा IPO मुझे नहीं मिलता है तो वो मेरा पैसा वापस कर दिया जाएगा। जैसे यहाँ पे ऑफर स्टार्ट लिखा हुआ है, ऑफर एंड लिखा हुआ है, अलॉटमेंट लिखा हुआ है कि दस बारह दस को अलॉटमेंट हो जाएगी। यदि मेरा अलॉटमेंट के अंदर ये पैसा नहीं जाता तो यहाँ से रिफंड हो जाएगा, यहाँ से मेरे मेरा डीमेट के अंदर ट्रांसफ़र हो जाएगा, फिर लिस्टिंग हो जाएगी और मैंडेट ये मेरे वापस बैंक में मैंडेट हो जाएगा। इस तरह से आप यहाँ से ऑफर स्टार्ट से लेकर मैंडेट एंड तक आप इसको चेक कर सकते हैं। आप इसको यहाँ से अप्लाई भी कर सकते हैं। जैसे मैंने अप्लाई के ऊपर क्लिक कर दिया तो यहाँ से आप अप्लाई भी कर सकते हैं। तो यहाँ से अप्लाई हो जाएगा और यहाँ से आपके पैसे लग जाएंगे। तो इस तरह से आप यहाँ से अप्लाई किया जा सकता है। दोस्तों आप, आप IPO के अंदर अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों यदि आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करना।